हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल diet & Fitness में। मैं हूं आपकी होस्ट डाइटिशियन आकांक्षा। आज की video में मैं आपको बताने वाली हूं कि एग्ज़ाम्स के दौरान यानी कि परीक्षा के दौरान विद्यार्थियों को कौन सा आहार लेना चाहिए। तो बिना किसी देरी के शुरू करेंगे आज का हमारा video. लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ याद दिला दूं कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हो, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो जब भी आएगी तो उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों, आज की video में सबसे पहले मैं आपको ऐसे ही कुछ पदार्थ बताऊंगी जो परीक्षा के दौरान आपको लेने चाहिए और उसके बाद हम थोड़ी सी टिप्स भी देखेंगे डाइट की, यानी कि आहार आपको कैसा रखना चाहिए परीक्षा के दौरान। तो आज की video में सबसे पहला पदार्थ हम देखने वाले हैं जो कि है हरी सब्जियाँ। ताज़ी हरी हरी पत्तेदार सब्जियाँ अगर आप खाते हो तो वो बहुत ही अच्छा रहता है आपके स्वास्थ्य के लिए। उसी के साथ साथ पालक है, मेथी है, ब्रोकली है, ऐसी जो भी हरी पत्तेदार सब्जियाँ या फिर हरी सब्जियाँ जब भी आप खाते हो तो वो विटामिन के से भरपूर होती है, जो कि हमारे दिमाग के स्वास्थ्य के लिए काफ़ी अच्छी होती है। दिमाग को तेज़ बनाने के लिए ये मदद करती है। उसी के साथ साथ इन सारी सब्जियों में अच्छी मात्रा में नाइट्रेट्स और एंटीऑक्सीडेंट्स भी पाए जाते हैं। अगर आप अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स का भी सेवन करते हो तो वो भी आपके लिए अच्छा रहता है परीक्षा के दौरान। और जो हरी सब्जियां होती है उनमें विटामिन बी सिक्स है या फिर बी ट्वेल्व है, इसकी भी काफ़ी अच्छी मात्रा पाई जाती है, जो हमारी स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है, रोग प्रतिकार शक्ति के लिए अच्छा होता है। और उसी के साथ साथ हमारे दिमाग का कार्य जो होता है वो अच्छे से करने के लिए भी ये काफ़ी मदद करता है। तो इसीलिए जो हरी सब्जियां होती है अलग-अलग प्रकार की, अलग-अलग वैरायटी की, वो सारी सब्जियों का सेवन आपको परीक्षा के दौरान भी करना चाहिए और वैसे भी करना चाहिए, क्योंकि ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। तो ऐसे नहीं है कि सिर्फ जब भी एग्ज़ाम आती है तभी हरी सब्जियां खानी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। रोज़ाना इसका सेवन आपको करना है, लेकिन ख़ास तौर पे परीक्षा के दौरान आपको इसका सेवन करना है। जब भी आप रोज़ाना ऐसी हरी पत्तेदार सब्जियों का या फिर बाकी की सारी सब्जियों का सेवन करते हो तो इसमें जो भी, जैसे मैंने अभी बताया कि बी विटामिन जो होते हैं वो हमारी स्मृति और हमारी एकाग्रता जो होती है, मेमोरी जो होती है, उसे बढ़ाने के लिए काफ़ी मदद करता है। सब्जियों के बाद दोस्तों हम बात करने वाले हैं Healthy Snacking की। तो Healthy Snacking मतलब क्या? बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें पढ़ाई के दौरान कुछ ना कुछ खाने की, कुछ ना कुछ मंचिंग करने की आदत होती है। फिर ऐसे समय पे ज़्यादातर अगर हम देखें तो कुछ ना कुछ चिप्स है या फिर कुछ तला हुआ है, कुछ शक्कर युक्त पदार्थ होते हैं जैसे कि कैंडीज़ है या फिर टॉफ़ीज़ है, चॉकलेट्स है, या फिर मैदे के पदार्थ होते हैं जैसे कि बिस्किट्स है या फिर कुछ ना कुछ नमकीन है।
ऐसे पदार्थ ज़्यादा तौर पे खाए जाते हैं। तो उसी जगह पे अगर आप थोड़े से प्रोटीन युक्त पदार्थों का या फिर थोड़े हेल्दी ऑप्शंस का सेवन करो तो वो ज़्यादा अच्छा होता है। क्योंकि आप जब भी ज़्यादा शक्कर युक्त पदार्थ खाते हो तो क्या होता है, आपकी बॉडी में तुरंत एनर्जी आपको महसूस होगी कि एनर्जी बढ़ी है, अच्छा लग रहा है, ऐसा तुरंत महसूस होगा। लेकिन थोड़े समय बाद आपको बहुत ही ज़्यादा लेथार्जिक, बहुत ही ज़्यादा आलस आया है ऐसे लगता है, तो उसी के कारण फिर नींद भी आ सकती है। तो इसीलिए ऐसे पदार्थों की जगह पे अगर आप प्रोटीन युक्त पदार्थों का सेवन करते हो तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो प्रोटीन की जगह पे आप कुछ न्यूट्री बार्स है, जैसे कि चिक्की है या फिर सूखा मेवा होता है, ऐसे पदार्थ ले सकते हो। सोया नट्स आते हैं वो ले सकते हो, या फिर फल जो होते हैं अलग-अलग प्रकार के, वो कभी भी एक अच्छा ऑप्शन बन जाता है स्नैकिंग के लिए। प्रोटीन युक्त पदार्थों का जब भी आप स्नैकिंग के तौर पे इस्तेमाल करते हो तो ये आपकी मानसिक एकाग्रता जो होती है वो बढ़ाने के लिए मदद करता है। उसी के साथ साथ आपकी याददाश्त है, आपकी मेमोरी है, उसे बढ़ाने के लिए मदद करता है। अच्छी मात्रा में शरीर को ऊर्जा भी देता है, तो आपको तरोताज़ा महसूस होगा पढ़ते समय। उसी के साथ साथ जो कोला या फिर कोल्ड ड्रिंक होते हैं उनमें भी बहुत ज़्यादा मात्रा में शक्कर होती है। कभी-कभार ऐसे हो जाता है कि कुछ ना कुछ मीठा खाने का मन करता है, तो इसलिए हम कुछ ना कुछ चॉकलेट है या फिर कुछ मिठाई है ऐसे खा लेते हैं। तो ऐसा जब भी मीठा खाने का, यानी कि स्वीट क्रेविंग जिसे हम कहते हैं, ऐसे जब भी मीठा खाने का मन करता है तो उस समय आप चॉकलेट की जगह पे अंजीर है या फिर खजूर है या फिर किशमिश है, कभी-कभार डार्क चॉकलेट भी आप ले सकते हो। ऐसे थोड़े से हेल्दी ऑप्शंस का सहारा यहाँ पे ले सकते हो। अब हम बात करने वाले हैं दोस्तों चाय और कॉफ़ी की। तो अगर आपने देखा होगा कि जब भी एग्ज़ाम का सीज़न आ जाता है, जब भी परीक्षा का सीज़न आ जाता है, तो बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं जिन्हें घर में थोड़ी शांति नहीं मिलती है, तो फिर कॉलेज के आसपास वो कभी लाइब्रेरी में या फिर लाइब्रेरी में कभी-कभार जगह नहीं होती है बैठने को, तो ऐसे समय पे जो कॉलेज के आसपास कॉफ़ी शॉप्स होते हैं, ऐसी जगह पे वो वहाँ पे अलाउ कर देते हैं आपको कि आप बैठ सकते हो, और फिर डिस्काउंट वगैरह भी बहुत ज़्यादा देने लगते हैं वो, ताकि उनका भी कॉफ़ी का जो सेल होता है वो बढ़ना चाहिए, जो कि अच्छी बात है। लेकिन बहुत ही ज़्यादा मात्रा में जब भी आप कॉफ़ी का सेवन करते हो तो वो अच्छा नहीं रहता है हमारी सेहत के लिए। कॉफ़ी पीने से क्या होता है, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि रात रात भर पढ़ते हैं या फिर दिन में भी नींद पूरी नहीं होती है फिर भी पढ़े जाते हैं। तो ऐसे समय पे नींद ना आने के लिए या फिर अच्छा तरोताज़ा महसूस करने के लिए बहुत सारी कॉफ़ी पी लेते हैं। मतलब कि उन्हें समझ भी नहीं आता है कि कितने कप कॉफ़ी उनकी जा चुकी है पेट में पढ़ते समय तक। तो इसीलिए फिर कॉफ़ी के अंदर जो कैफ़ीन होता है उतनी मात्रा में आपकी शरीर में जाता है। तो इसे अवॉइड करने के लिए कॉफ़ी की जगह पे आप अगर ग्रीन टी होता है या फिर ग्रीन टी के अंदर भी कैफीन होता है थोड़ी मात्रा में, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं होता है। तो ग्रीन टी है या फिर हर्बल टी है, ऐसे पदार्थों का सेवन कर सकते हो। लंबे समय तक या फिर ज़्यादा मात्रा में जब भी आप कॉफ़ी पीते हो तो सबसे पहले तो शक्कर का बहुत ही ज़्यादा प्रमाण होता है इसमें, तो इतनी सारी शक्कर आपके शरीर में चली जाती है। उसी के साथ साथ अगर आप लंबे समय तक बहुत ज़्यादा कॉफ़ी पीते हो तो माइग्रेन जैसी समस्या भी यहाँ पे हो सकती है। तो इसीलिए ग्रीन टी अगर आप पीते हो कॉफ़ी की जगह पे तो फिर अच्छी मात्रा में ये आपके शरीर को एंटीऑक्सीडेंट देगा। या फिर अदरक है, तुलसी है, ऐसे जो हर्बल टीज़ आते हैं, ऐसे अगर आप पीते हो तो वो भी आपकी इम्यूनिटी अच्छी रखने के लिए काफ़ी मदद करेगा। तो बहुत सारी बीमारियों से लड़ने के लिए ये काफ़ी अच्छा पर्याय हो जाता है यहाँ पे। या फिर डीकैफिनेटेड टी या फिर कॉफ़ी भी आजकल आने लगा है, तो अगर आपको ग्रीन टी या फिर हर्बल टी पीने का मन नहीं करता है तो ऐसे ऑप्शंस का सहारा भी आप ले सकते हो। इसके बाद अगला और सबसे ज़रूरी हमारा पॉइंट है पानी। तो पानी जब भी आप अच्छी मात्रा में पीते हो तो शरीर में जो भी सारे केमिकल रिएक्शंस हमारे चलते रहते हैं उन्हें अच्छी तरीके से चलने के लिए काफ़ी मदद मिलती है। और जब भी आपके शरीर के केमिकल रिएक्शंस अच्छे से चलते हैं तो वो आपके दिमाग को अलर्ट रखने के लिए काफ़ी मदद करता है। अगर आपका शरीर डिहाइड्रेट हो जाता है, यानी कि पानी की मात्रा कम हो जाती है शरीर में, तो आपको बहुत ज़्यादा थकान महसूस हो सकती है, बहुत ज़्यादा नींद आती है कभी-कभार, या फिर बहुत ज़्यादा आलस आता है, कुछ ना करने का मन करता है, चीज़ें छोटी-छोटी भूलने को होती है। ऐसे जो छोटे-छोटे साइंस होते हैं जो हमें समझ भी नहीं आते कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है हमारे शरीर के साथ। इसीलिए बहुत बार ये हो जाता है कि पढ़ाई के चक्कर में पानी पीना तक बहुत सारे बच्चे भूल जाते हैं। तो ऐसे समय पे आप क्या कर सकते हो, जहाँ पे भी आप पढ़ाई के लिए बैठे हो वहाँ पे हमेशा अपना जो पानी का बोतल होता है वो आपको कैरी करना है और वो सामने रख देना है, ताकि आपको याद रहेगा कि आपको बीच-बीच में पानी पीते रहना है। तो ये कुछ-कुछ पदार्थ है दोस्तों जो आपको ज़रूर शामिल करने हैं जब भी आपकी एग्ज़ाम्स या फिर जब भी आपकी परीक्षा चालू है तभी। उसी के साथ साथ ये भी आपको याद रखना है कि सिर्फ ऐसे पदार्थों से नहीं आपका जो आहार होता है, आपको ये याद रखना है कि आपका आहार परीक्षा के दौरान जो भी होता है आपकी तीनों मील्स आपको लेने हैं। यानी कि सबसे पहली टिप यहाँ पे आपकी ये है कि किसी भी प्रकार की जो मील हमारे जो आहार होते हैं वो आपको स्किप नहीं करने हैं। स्किप करना यानी कि छोड़ना। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि नाश्ता नहीं करते हैं, दोपहर का खाना नहीं लेते या फिर रात का खाना नहीं लेते, पढ़ते बैठते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं करना है। तीनों आपकी मील्स आपको अच्छे से लेनी है, लेकिन आपको ये याद रखना है कि आपकी जो आहार होता है वो स्वस्थ और संतुलित होना चाहिए, लेकिन थोड़ा हल्का होना चाहिए। तो ज़्यादा जंक food है या फिर ज़्यादा तला हुआ मसालेदार ऐसे पदार्थों का सेवन ख़ास तौर पे परीक्षा के दौरान आपको नहीं करना है, क्योंकि तनाव बहुत ज़्यादा आता है, कभी-कभार नींद पूरी नहीं होती है, उसके ऊपर अगर आप कुछ मसालेदार खा लो तो फिर आपके पाचन के लिए ये बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, यानी कि प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है। कॉन्स्टिपेशन है या फिर एसिडिटी बहुत ज़्यादा होती है ख़ासतौर पे ऐसे समय पे, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है। तो इसीलिए सही आहार लेना बहुत आवश्यक है। दूसरी टिप यहाँ पे जो है कि सुबह सुबह आपको भिगोए हुए बादाम भी ज़रूर खाने हैं। रोज़ सुबह आप पाँच से छः बादाम रात भर आपको भिगो के रखने हैं और सुबह वो आपको खाने हैं, तो वो भी आपके ब्रेन के लिए, आपके दिमाग के विकास के लिए काफ़ी मदद करेगा। बादाम के साथ आप अगर आपको पसंद है तो थोड़े से अखरोट भी ले सकते हो, जो कि दिमाग के विकास के लिए और मेमोरी को शार्प बनाने के लिए काफ़ी मदद करते हैं। अगली टिप ये है हमारी कि ख़ासतौर पे जब भी गर्मियों के सीज़न में कोई भी परीक्षा होती है तो ऐसे समय पे जैसे मैंने बताया कि हाइड्रेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसलिए आप नारियल पानी है या फिर नींबू पानी है, अलग-अलग प्रकार के फलों के रस है, ऐसे पदार्थों का भी सेवन कर सकते हो ताकि ये आपको अच्छी मात्रा में ऊर्जा भी देगा और उसी के साथ साथ आपकी शरीर को ये हाइड्रेटेड भी रखेगा। और सोने से पहले आपको एक गिलास दूध भी ज़रूर लेना है। दूध में आप चाहिए तो थोड़ी सी हल्दी मिला सकते हो या फिर जो अश्वगंधा आता है वो मिला सकते हो। ऐसा करने से आपको अच्छी नींद आने के लिए ये काफ़ी मदद करेगा। तो रात को सोने से पहले अगर आप दूध लेते हो तो आपके पाचन के लिए भी ये काफ़ी अच्छा रहता है, क्योंकि एसिडिटी की जो समस्या होती है वो भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा कम हो जाती है दूध पीने से। तो इसीलिए ऐसे सारे छोटे-छोटे टिप्स हैं जो आपको याद रखने हैं और एग्ज़ाम्स के दौरान, परीक्षा के दौरान आपको यही सब करना है। उसी के साथ आपके शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य का भी ख्याल रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो इसीलिए जब भी आप पढ़ाई के लिए बैठते हो तो थोड़े-थोड़े समय बाद थोड़े से छोटे-छोटे ब्रेक्स लेना भी आवश्यक है। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें। अगर आपको कोई भी सवाल है तो वो भी आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हो। मैं अब आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।